तारे सितारे एवं ग्रह नक्षत्र बदलते हैं अपनी चाल और AstroGuru Ji बताते हैं आपकी जन्म राशि का हाल। मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारी हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 16 मार्च 2020 सोमवार के दिन का। तो आज के दैनिक राशिफल के अनुसार आज शुभ ग्रहों का सीधा असर 12 में से 7 राशि वालों पर अधिक रहेगा। इन 7 राशियों में आज है वृषभ, मिथुन, कन्या, तुला, वृश्चिक, मकर और कुंभ राशि वाले लोग। वहीं अन्य 5 राशि वालों के लिए आज का दिन सामान्य रहेगा। तो आज चैत्र मास कृष्ण पक्ष की सप्तमी एवं अष्टमी तिथि है, सोमवार का दिन है। आज का दिन मान है 12 घंटा 1 मिनट का। आज सूर्योदय होगा प्रातःकाल छह बज के उनतीस मिनट पर और सूर्यास्त होगा शाम छह बज के तीस मिनट पर। आज दिन की शुरुआत ज्येष्ठा नक्षत्र से होगी और आज सिद्धि एवं व्यतिपात नाम के दो शुभ योग रहेंगे। आज चंद्रमा का संचरण वृश्चिक राशि में होगा और आज का सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा दिन के बारह बज के पाँच मिनट से आरंभ होकर के तो बारह बज के तिरपन मिनट तक का सर्वश्रेष्ठ समय रहेगा। इस श्रेष्ठ मुहूर्त में आप किसी भी शुभ व नए काम की शुरुआत कर सकते हैं या किसी भी नई वस्तु की खरीदारी इस समय अवधि में आप कर सकते हैं। यह मुहूर्त बहुत ही श्रेष्ठ माना जाता है। और आज का अशुभ समय दुष्ट मुहूर्त प्रारंभ होगा दिन के बारह बज के तिरपन मिनट से आरंभ होकर के तो सायंकाल चार बज के छः मिनट तक अशुभ समय रहेगा। इस समय अवधि में आप कोई भी शुभ व नया काम आरंभ नहीं करें। और आज राहु काल रहेगा प्रातःकाल सात बज के उनसाठ मिनट से आरंभ होकर के तो प्रातः नौ बज के उनतीस मिनट तक राहु काल रहेगा। इस दौरान किसी भी प्रकार की खरीदारी का काम आप नहीं करें व किसी भी प्रकार का लेन देन आप नहीं करें। किसी को धन वस्तु आदि उधार में इस समय अवधि में आप नहीं दें। और आज दिशाशूल रहेगा पूर्व दिशा में। तो आज के दिन आप पूर्व दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ मांगलिक व नए काम की शुरुआत नहीं करें। पूर्व दिशा की आप यात्रा भी नहीं करें। यदि यात्रा करना आपको अति आवश्यक हो तो अपने इष्ट देवता की श्रद्धापूर्वक पूजा अर्चना करके अथवा इष्ट देवता के बीज मंत्रों का या नाम मंत्रों का उच्चारण करके यात्रा आप कर सकते हैं। तो आज जो है सोमवार का दिन है। आज का दिन भगवान शिव जी को अति प्रिय है। तो आज के दिन शिव जी की कृपा प्राप्त करने के लिए सोमवार का व्रत रखना चाहिए या उनके निमित्त कोई खास उपाय करना चाहिए। ऐसा करने से भगवान शिव की विशेष कृपा हमको मिलती है और मनोकामना जो हमारी होती है वह भी शीघ्र पूरी हो जाती है। तो आज जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपको क्या खास उपाय करना चाहिए, आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज भाग्य का भरपूर साथ आपको मिलने वाला है। सामाजिक तथा अन्य क्षेत्रों में ख्याति व सम्मान की प्राप्ति के योग रहेंगे।
सुंदर वस्त्र आभूषण की खरीदारी आप कर सकते हैं, साथ ही वाहन सुख भी आपको मिल पाएगा। विद्यार्थी वर्ग को अभ्यास में सफलता मिलेगी और साझेदारों के साथ संबंध आपके बेहतर बने रहेंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। नए कार्य की शुरुआत के लिए उचित समय आज नहीं रहेगा। यात्रा में आपको विघ्न ज़्यादा हो सकते हैं। योग और साधना और आध्यात्मिक काम आज आपको शांति प्रदान करेंगे। आज वाहन का प्रयोग सावधानी से आपको करना चाहिए। शुभ कार्यों में आपका खर्च अधिक हो सकता है। शेयर मार्केट में निवेश यदि आप करना चाहते हैं तो आज सतर्कतापूर्वक निवेश करें। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो इस राशि के लोगों के साथ यदि प्रेम संबंध निभाने का अवसर यदि मिले तो समझिए आप बहुत ही लक्की रहेंगे। एक विश्वास पात्र और ईमानदार साथी क्या होता है, यह बात आपको तभी समझ में आएगी जबकि आपको इस राशि के जातक आपका प्रेमी का प्रेमी या प्रेमिका बन जाए। आज इस दाम्पत्य जीवन की यदि हम बात करें तो दाम्पत्य जीवन आज आपका सामान्य रहेगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज का दिन आपके लिए शुभ फलों को देने वाला होगा। यदि आप नौकरी आदि करते हैं तो उसमें तरक्की के योग रहेंगे। आकस्मिक धन प्राप्ति के योग भी आपके लिए बन रहे हैं और बेरोजगारों को रोजगार प्राप्ति के अवसर भी प्राप्त हो सकेंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज शाकाहारी और उत्तम भोजन करना आपके स्वास्थ्य के लिए उपयुक्त रहेगा। इसके अलावा योग ध्यान का आप सहारा भी लें तो यह भी आपके स्वास्थ्य के लिए श्रेष्ठ रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक सात है, शुभ रंग आपका सफेद रंग है। सफेद रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जलावें, शिव जी को कच्चे दूध व पंचामृत से स्नान करावें, पुनः शुद्ध जल से स्नान करवा करके भगवान शिव जी का श्रद्धापूर्वक श्रृंगार करें, यज्ञोपवीत और वस्त्र अर्पण करें, ग्यारह की मात्रा में बिल्व पत्र सफेद चंदन लगा करके अर्पण करें, एक धतूरा अर्पण करें और पुष्प की माला अर्पण करें, ऋतुफल पंचमेवा मिठाई का भोग अर्पण करके एक श्रीफल चढ़ावें और कर्पूर से उनकी आरती उतारें और यथाशक्ति भगवान शिव जी के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज का दिन नए कार्यों की शुरुआत करने के लिए काफी अच्छा दिन है। भाई बंधुओं से आपको लाभ के योग ज्यादा रहेंगे, आर्थिक लाभ के भी योग आज आपके लिए बन रहे हैं। विद्यार्थी वर्ग अपना अभ्यास सरलतापूर्वक कर पाएंगे, उत्साह एवं स्वस्थता आपकी बनी रहेगी। नए कार्य के प्रारंभ के लिए दिन आज काफी अच्छा रहेगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। भूमि भवन प्रॉपर्टी संबंधित विवादों का सामना आज आपको करना पड़ सकता है, इसलिए सावधानी पूर्वक व्यवहार करने की आवश्यकता ज्यादा रहेगी। परिश्रम की भी अधिक आवश्यकता रहेगी। यात्रा से आपको कष्ट हो सकता है। कारोबार में उतार चढ़ाव की संभावना भी अधिक रहेगी। न्यायालयीन कार्यों में उलझनों का सामना आपको करना पड़ेगा और नौकरी यदि आप करते हैं तो उसमें भागदौड़ की अधिकता ज़्यादा रहेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आप जिसके साथ एक बार जुड़ जाएं जुड़ जाएं समझिए आजीवन उसका साथ देने वाले होते हैं। किसी भी हाल में अपने साथी से दूरी बना करके आप नहीं रख पाएंगे। जिसके भी साथ है भावनात्मक रूप से आप जुड़ पाएंगे, उसके प्रति ईमानदार भी आप रहेंगे। यदि वह आपका जीवन साथी है तो यह आपके लिए और भी अच्छा होगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो जमीन जायदाद के मामले में पड़ने से आज आपको बचना चाहिए, अन्यथा कानूनी विवाद में आप पड़ सकते हैं। आपका व्यवहार पार्टनर को आज खुशी देगा, तरक्की के नए मार्ग आपके लिए खुल पाएंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आपको अत्यधिक काम के बोझ के कारण थकान व तनाव का अनुभव हो सकता है, इसलिए शरीर को पर्याप्त आराम देना और स्वास्थ्य का ध्यान रखना आज आपके लिए अति आवश्यक रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है, शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके शिव जी को गंगा जल से अभिषेक करावें और शिव जी का अच्छे से श्रृंगार करें, वस्त्र अर्पण करें, लाल पुष्प की माला अर्पण करें और बिल्व पत्र 21 की मात्रा में सफेद चंदन लगा करके अर्पण करें और ऋतुफल मिठाई पंचमेवा का भोग अर्पण करें। एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से श्रद्धापूर्वक आरती उतारें और यथाशक्ति पंचाक्षरी महामंत्र ओम नमः शिवाय का श्रद्धापूर्वक जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। यदि आपका जीवन साथी कामकाजी है तो इस समय उन्हें कोई उपलब्धि प्राप्त हो सकेगी तथा अत्यधिक धन लाभ होने की भी संभावना बढ़ेगी, जिसके चलते आपको लाभ होगा और आपके दाम्पत्य जीवन में खुशियों की बारिश होगी। कार्य सफलता आपको मिलेगी, जिससे जिससे मन में आपके प्रसन्नता बनी रहेगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आज का दिन आपके लिए मिला जुला परिणाम देने वाला होगा। अपने क्रोध और वाणी पर संयम रखें, अन्यथा विवाद होने की संभावना ज्यादा रहेगी। तनावग्रस्त जीवन रहेगा, लेकिन आपको संयम व धैर्य से काम करने की आवश्यकता रहेगी। आपके परिवार के विचार आपस में थोड़े से कम मिल पाएंगे। आज आप उनके सहयोग को सराहेंगे और परिवार के सहयोग से ही आज आपको किसी कार्य क्षेत्र में अच्छी सफलता मिलेगी। इसलिए आज आपको प्रयत्न करना चाहिए परिवार में सभी के साथ तालमेल अच्छा बना रहे। आज व्यापार, आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आप अपने परिजन हमेशा एक दूसरे की मदद के तैयार रहेंगे। अपने परिवार के साथ कुछ समय व्यतीत अवश्य करें और आप उनके साथ कहीं घूमने फिरने का विचार करते हैं तो यह विचार आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो अपने खर्चों पर नियंत्रण एवं धन संबंधित लेन देन में अत्यंत सावधानी की आवश्यकता रहेगी। कार्यक्षेत्र में परेशानियां अधिक रहेगी, कार्यभार की अधिकता रहेगी, लेकिन आपको लाभ अवश्य मिलेंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आपके आत्मबल में थोड़ी सी कमी रहेगी।
संभव हो तो सुबह योग ध्यान का सहारा लें और नियमित दिनचर्या का पालन भी करें तो शारीरिक और मानसिक रूप से आप काफ़ी स्वस्थ रहेंगे। तो आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है, शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का आटे का दीपक जलावें, शिव जी को कच्चे दूध व पंचामृत से स्नान करावें, पुनः गंगा जल से स्नान करवा करके वस्त्र अर्पण करें, यज्ञोपवीत अर्पण करें और 21 की मात्रा में बिल्व पत्र सफेद चंदन लगा करके अर्पण करें, एक धतूरा अर्पण करें, हलवे और मिठाई का भोग अर्पण करें, एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से श्रद्धापूर्वक आरती उठा दें और यथाशक्ति बैठ करके महामृत्युंजय महामंत्र या ओम नमः शिवाय पंचाक्षरी महामंत्र का 108 बार जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि परिवार के सदस्यों तथा मित्रों के साथ अच्छा अवसर आपको मिल पाएगा घूमने फिरने का। धार्मिक कार्य तथा यात्रा के योग बन सकते हैं। माता पिता का आशीर्वाद तथा माता पिता के सहयोग से किसी कार्य को आप सफल बना सकेंगे। घर परिवार में एक दूसरे के प्रति अच्छी भावना आपको देखने को मिलेगी, जिससे घर परिवार का विकास अच्छे से आप कर पाएंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आज खुद को तनावयुक्त महसूस कर सकते हैं। व्यापार व्यवसाय में उतार चढ़ाव का सामना भी करना पड़ सकता है। धन अचल संपत्ति में विवाद के योग ज्यादा रहेंगे। पारिवारिक उत्तरदायित्व में बढ़ोतरी होगी। कार्य क्षेत्र में प्रतिबद्धता का सामना आपको करना पड़ेगा और कार्य क्षेत्र में सहयोगियों से वाद विवाद आपका हो सकता है, इसलिए सभी से विनम्र व्यवहार रखें तो आज का दिन आपके लिए अनुकूल बना रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो अपने परिजनों के साथ आपके संबंध मधुर रहेंगे। अपने रिश्तों को मधुर बनाने के लिए आपको बहुत ही मदद की आवश्यकता रहेगी। अपने प्रयासों को आपको जारी रखना चाहिए, क्योंकि घर परिवार वालों के सहयोग से आप कोई अच्छा कार्य संपन्न कर पाएंगे और घर का माहौल भी इससे आपके लिए काफ़ी अनुकूल बना रह सकता है। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आप विविध संसाधनों के माध्यम से अच्छा धन प्राप्त कर पाएंगे। कुछ बुद्धिमत्तापूर्ण निवेश करने के लिए आज का दिन बेहतर है, लेकिन उचित और पूरी तरह से परिश्रम के बाद ही आपको सफलता मिल पाएगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज मानसिक अशांति तथा तनावपूर्ण स्थिति निर्मित हो सकती है, इसलिए तनाव मुक्त होकर के काम करें और विशेष करके योग ध्यान का सहारा लें तो शारीरिक और मानसिक रूप से आप स्वस्थ बने रहेंगे। तो आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है, शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। तो केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है।
प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में आटे के शुद्ध घी के पांच दीपक जलावें और गंध पुष्प अक्षत के द्वारा शिव परिवार का श्रद्धापूर्वक पूजन करें, पुष्प की माला अर्पण करें और ऋतुफल मिठाई का भोग अर्पण करें। ग्यारह की मात्रा में बिल्व पत्र सफेद चंदन लगा करके चढ़ावें, एक श्रीफल अर्पण करें, कर्पूर से श्रद्धापूर्वक आरती उतारें और बैठ करके पंचाक्षरी महामंत्र या भगवान शिव जी के स्तोत्र आदि का बैठ करके पाठ करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि कामकाज के क्षेत्रों में अच्छी सफलता प्राप्त होने के योग रहेंगे। घर परिवार घर गृहस्थी अच्छे से रहेगी। संतान पक्ष को लेकर स्थितियां अनुकूल रहने वाली हैं। संतान की पढ़ाई लिखाई तथा करियर को लेकर मन प्रसन्न व संतुष्ट रह सकता है। संतान के स्वास्थ्य को लेकर चिंता करने की आवश्यकता आज नहीं रहेगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज आपको अपने मित्रों से सम्मान मिलने से खुशी होगी, लेकिन सावधान रहें क्योंकि आपके कुछ मित्र आपसे ईर्ष्या भी कर सकते हैं। आप उनके इस बर्ताव के लिए जिम्मेदार नहीं हैं और आप ये भी नहीं चाहेंगे कि उनकी ईर्ष्या आपको किसी प्रकार से प्रभावित करे। इसलिए आपको आज थोड़ा सा सतर्क रह करके कार्य व्यवहार करने की आवश्यकता ज़्यादा रहेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज जो है नई मित्रता की नींव रखने का दिन है। आज नए व्यावसायिक व सामाजिक संबंध बनाने के अच्छे संकेत हैं। किसी सामाजिक समारोह में आप नए लोगों से मिल पाएंगे, जिससे कई नए संबंध आपके लिए स्थापित हो सकेंगे। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज का दिन आपके लिए शुभ फलदायी रहेगा। कारोबार यदि आप करते तो वह अच्छे से चलेगा। धन लाभ की स्थिति बेहतर रहेगी। व्यापार विस्तार करने की योजना आप बना सकते हैं। फिर भी कार्य में सफलता मिलने में आपको विलंब हो सकता है, इसलिए धैर्य धारण करना अति आवश्यक रहेगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज दिन शांति से व्यतीत करें। विशेष करके योग ध्यान का सहारा लें। आपका शारीरिक स्वास्थ्य और मानसिक स्वास्थ्य दोनों ही बेहतर रहेंगे। तो आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान शिव जी को गंगा जल से स्नान करावे, पुनः कच्चे दूध से अभिषेक करावे। शुद्ध जल से स्नान करवा करके भगवान शिव जी का श्रद्धापूर्वक श्रृंगार करें। गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। ऋतुफल मिठाई का भोग अर्पण करें और ग्यारह की मात्रा में बिल्व पत्र सफेद चंदन लगा करके चढ़ावें। एक धतूरा अर्पण करें। एक श्रीफल अर्पण करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें और यथाशक्ति पंचाक्षरी महामंत्र ओम नमः शिवाय का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कन्या।
कन्या राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आध्यात्मिक क्षेत्रों में आपका विकास हो सकेगा। किसी तरह की कला सजावट से संबंधित क्षेत्रों में आपकी रुचि बढ़ सकती है। पढ़ाई लिखाई से संबंधित लाभ प्राप्त होने की ज़्यादा संभावना रहेगी। यदि आप किसी तरह का कोई कोर्स आदि करने का प्रयास करते हैं तो उसमें आपको सफलता मिल जाएगी। आज की स्थिति आपके लिए काफ़ी बेहतर रहोगी क्योंकि आज आपको भाग्य का साथ भरपूर मिल पाएगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। उच्च अधिकारियों से विवाद होने की आशंका ज़्यादा रहेगी, इसलिए व्यवहार में विनम्रता बनाए रखें। मित्रों के साथ कुछ संबंध बिगड़ सकते हैं, दूसरों से अपना बर्ताव अच्छा रखें। अगर आप साहस रखें तो बुरा वक्त आसानी से व्यतीत कर पाएंगे। इस बात का यकीन माने कि आप में से आपसे किसी को परेशानी आज नहीं हो, अपनी बात से किसी को ठेस नहीं पहुंचे, इस बात का आज आपको ध्यान रखना अति आवश्यक रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो साथी के साथ मतभेद के कारण आपके संबंधों में परेशानी व तनाव उत्पन्न हो सकता है और बच्चों को किसी प्रकार की परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन जीवन साथी को इस समय लाभ की प्राप्ति हो सकेगी। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो कार्य क्षेत्र में परिवार का माहौल काफ़ी अच्छा रहेगा और मित्रों परिवार के साथ दिन आनंद प्रमोद तथा मनोरंजन में व्यतीत कर पाएंगे, जिससे मन आपका काफ़ी प्रफुल्लित रहेगा। मध्याह्न के पश्चात व्यापार व्यवसाय में अच्छा वातावरण निर्मित होगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज शारीरिक और मानसिक ताजगी के साथ घर में आनंद का वातावरण बना रहेगा। आपका स्वास्थ्य काफ़ी अच्छा रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है, शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके कच्चे दूध में केसर व चंदन मिश्रित करके भगवान शिव जी का अभिषेक करें और अभिषेक करने के पश्चात शुद्ध जल से स्नान करावें, गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें, वस्त्र अर्पण करें, ऋतुफल मिठाई का भोग अर्पण करें, ग्यारह की मात्रा में बिल्व पत्र अर्पण करें, एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें और बैठ करके शिव चालीसा का श्रद्धा पूर्वक पाठ करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज भाग्य उन्नति के अवसर प्राप्त हो सकेंगे। किसी तरह का पहले से कोई विवाद हो तो उसका समाधान हो सकेगा। धर्म कार्यों के प्रति रुचि बढ़ने से मानसिक शांति आपको मिलेगी। आर्थिक दृष्टि से दिन काफी अनुकूल हो सकेगा। पारिवारिक स्थितियां सामान्यतः आपके लिए काफी अच्छी रहेगी।
आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। फिजूल की दिखावेबाजी से दूरी बनाए रखें। बंधु वर्ग से मतभेद होने की संभावना अधिक रहेगी। कोर्ट कचहरी के मामलों में उलझ सकते हैं। न्यायालयीन कार्यों को उलझन उलझनों का सामना उनमें करना पड़ेगा। आलस्य और निराशा में वृद्धि होगी। नौकरी में काम का दबाव बना रहेगा, इसलिए आज आपको धैर्यपूर्वक सभी काम करने की आवश्यकता रहेगी और थोड़ी सतर्कता रखना होगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो इस समय अवधि में आप एक दूसरे को कोई अच्छा उपहार भेंट कर सकते हैं। यदि आप विवाहित हैं तो अपने रिश्ते में जीवन साथी को महत्व देना आपके रिश्तों को काफी मजबूत बनाएगा। स्वयं से पहले अपने जीवन साथी की बातों को सुने, उनको महत्व दे तो आज घर परिवार का माहौल काफी अच्छा बना रहेगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज आय में वृद्धि होने से आर्थिक कष्ट से आप दूर हो पाएंगे। वाहन, वस्त्र, आभूषणों की खरीदारी करने के लिए दिन ठीक है। घर की सजावट पर विशेष ध्यान देंगे। प्रतिस्पर्धियों पर विजय प्राप्त हो कर पाएंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज मौसम जनित बीमारियां आपको परेशान कर सकती है, इसलिए रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाए रखने के लिए आज आपको योग ध्यान का सहारा लेना चाहिए और उत्तम खान पान का प्रयोग करना चाहिए। आपका शारीरिक स्वास्थ्य काफ़ी अच्छा रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक दस है। शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके शिव परिवार का श्रद्धापूर्वक गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। वस्त्र अर्पण करें, पुष्प की माला अर्पण करें। 21 की मात्रा में बिल्व पत्र सफेद चंदन लगा करके भगवान शिव जी को अर्पण करें। ऋतुफल, मिठाई और पंचमेवा का भोग अर्पण करें। एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें और बैठ करके महामृत्युंजय महामंत्र का 108 बार श्रद्धापूर्वक जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि पिता के साथ संबंध आपके बेहतर रहेंगे, भाई बंधुओं का सहयोग प्राप्त होने की संभावना अच्छी रहेगी, घर परिवार में शांति का माहौल बना रहेगा। समय और परिस्थिति के अनुसार प्रयत्न करने से आपको कार्य क्षेत्र में सफलता मिल सकेगी, इसलिए घर में भी हर तरह का विकास हो सकेगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। कार्य क्षेत्र में आपको थोड़े अतिरिक्त प्रयास करने पड़ सकते हैं और हो सकता है कि अपने साख बनाए रखने के लिए आपको काफी संघर्ष भी करना पड़े। माता के स्वास्थ्य को लेकर आपकी थोड़ी सतर्कता रखने की आवश्यकता रहेगी। इस समय किसी को धन, वस्तु आदि उधार में नहीं दे तो आपके लिए ठीक होगा। बहुत ही आवश्यक हो तो सोच समझ करके कहीं निर्णय आज आपको लेना चाहिए। आज लाइफ की यदि हम बात करें, यदि अभी तक आप सिंगल हैं और किसी को पसंद आदि आदि करते हैं तो आप उन्हें प्रपोज कर सकते हैं या विवाह प्रस्ताव के लिए प्रेरित कर सकते हैं।
आपके साथी का भाग्य आपके जीवन में आगे बढ़ने का मार्ग आपके लिए प्रशस्त करेगा और आप आप अच्छे दाम्पत्य जीवन का लाभ उठा पाएंगे। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज का दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। व्यापार यदि आप करते हैं तो कारोबार आपका अच्छे से चलेगा, कार्यों में आपको सफलता मिल पाएगी। धन लाभ की स्थिति बेहतर बनी रहेगी, परिवार का माहौल भी बेहतर रहेगा, परिजनों का कार्यक्षेत्र में भरपूर सहयोग मिलता रहेगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो स्वास्थ्य के मान से दिन आज आपका सामान्य रहेगा। हालांकि खान पान पर थोड़ा सा संयम बरते, आपका स्वास्थ्य काफ़ी अच्छा रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक एक है, शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान शिव जी को पंचामृत से अभिषेक करावें। पुनः शुद्ध जल व गंगा जल से स्नान करावें, वस्त्र अर्पण करें, गंध पुष्प अक्षत के द्वारा श्रद्धापूर्वक पूजन करें, श्रृंगार करें, ऋतुफल मिठाई का भोग अर्पण करें और ग्यारह की मात्रा में बिल्व पत्र सफेद चंदन लगा करके अर्पण करें। एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से आरती उतारें और यथाशक्ति शिव जी के बीज मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज मित्रों के साथ तथा सगे संबंधियों से मधुर संबंध स्थापित कर पाएंगे। इससे आपको अच्छा सहयोग उनका मिल पाएगा। किसी भी कार्य को जिम्मेदारी पूर्वक करने में आपको सफलता मिलेगी। इसलिए समय के अनुसार अच्छी सफलता प्राप्त होने की संभावना आज आप आपके लिए पाई जाती है। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। इस समय आपके लिए थोड़ा चुनौतीपूर्ण समय रहने का आसार रहेगा। इसी समय मित्रता के मामले में किसी पर विश्वास करें और किसी पर नहीं करें, इस तरह के द्वंद्व में आप फंस सकते हैं। छोटे भाई बहनों से आपके मतभेद होने से पारिवारिक जीवन में थोड़ी अशांति का माहौल निर्मित हो सकता है। इसलिए आज आपको सभी से प्रेम पूर्वक व्यवहार करने की विशेष आवश्यकता रहेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो साथी के साथ अनबन होने के आसार ज़्यादा रहेंगे। साथी की भावनाओं का ध्यान रखें और कोई ऐसी बात कहने से बचें जिससे उनकी भावनाओं को ठेस पहुंचे। जीवन साथी का स्वास्थ्य आपको थोड़ा सा परेशान कर सकता है, अतः उनके स्वास्थ्य का विशेष ध्यान दें। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज का दिन आपके लिए शुभ फलदायी रहेगा। अधिक लोगों के साथ संपर्क आपका बना रहेगा जो भविष्य में काफ़ी फायदेमंद रहेंगे। कारोबार को लेकर प्रवास की संभावना रहेगी। प्रवास करने से आपको लाभ की संभावना भी बढ़ जाएगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आरोग्य का माहौल आपके लिए काफ़ी अनुकूल बना रहेगा, यानी शारीरिक स्वास्थ्य काफ़ी अच्छा रहेगा।
तो आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है, शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में आटे का शुद्ध घी का दीपक जलावें और भगवान शिव जी को कच्चे दूध में केसर व चंदन मिला कर करके अभिषेक करावें। पुनः शुद्ध जल व गंगा जल से स्नान करावें, वस्त्र अर्पण करें, यज्ञोपवीत चढ़ावें और भगवान शिव का श्रद्धापूर्वक श्रृंगार करें। ऋतुफल, मिठाई और पंचमेवा का भोग अर्पण करें। एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से श्रद्धापूर्वक आरती उतारें और बैठ करके शिव चालीसा का श्रद्धापूर्वक पाठ करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आपके सगे संबंधियों से संबंध काफी अच्छे रहेंगे, उन्नति के अवसर आपको मिलेंगे। यदि आप नौकरी आदि करते हैं तो पद प्राप्ति की दृष्टि से स्थिति काफी अनुकूल रहेगी और कोई पद प्राप्ति की योजना आप बनाना चाहते हैं तो उसमें भी सफलता मिलेगी। यदि आप व्यवसाय आदि करते हैं तो बाहर की यात्रा आदि में आपको अच्छी सफलता मिल पाएगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। यह समय पारिवारिक मामलों में थोड़ा संयम से काम लेने का रहेगा। विशेष करके चचेरे भाई बहनों के साथ किसी बात को लेकर विवाद हो सकता है, तो इस समय किसी भी बात को तूल आप नहीं दें, ना ही किसी बात में आप उलझे। इस समय यह आपके लिए उचित नहीं रहेगा। आर्थिक तौर पर भी आपको अपने खर्च नियंत्रण में रखने की आवश्यकता रहेगी। खर्च बढ़ने की संभावना अधिक रहेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो पार्टनर के साथ संबंधों में काफी मधुरता रहेगी। निजी संबंधों में रह रहे जातकों के लिए विवाह के योग बन सकते हैं। परिवार में वैसे खुशी का माहौल आज बना रहेगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज का दिन आपके लिए लाभप्रद रहेगा। कारोबार अच्छे से चलेगा। कार्य क्षेत्र में काम की अधिकता रहेगी, लेकिन अपने प्रयासों से कार्य में आप सफल रहेंगे। वाणी की मधुरता से अन्य लोगों को प्रभावित कर पाएंगे, साथ ही उनके साथ संबंध आपके मजबूत रहेंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज शारीरिक स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखने की आवश्यकता रहेगी। विशेष करके बाहर के खान पान पर थोड़ा सा संयम बरतेंगे तो आपका स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छह है, शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके शिव परिवार का गंध पुष्प अक्षत के द्वारा श्रद्धापूर्वक पूजन करें, वस्त्र अर्पण करें और बिल्व पत्र भगवान शिव जी को 21 की मात्रा में सफेद चंदन लगा करके अर्पण करें, एक धतूरा अर्पण करें और ऋतुफल पंचमेवा का भोग अर्पण करें, एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें और बैठ करके पंचाक्षरी महामंत्र ओम नमः शिवाय का श्रद्धापूर्वक जाप करें।
तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। यदि आप राजनीति के क्षेत्र में काम करते हैं तो इस समय में राजनीतिक लाभ प्राप्त होने के अच्छे अवसर मिल पाएंगे। और विद्यार्थी वर्ग को पढ़ाई लिखाई से संबंधित प्रयास करना है तो प्रयास में आपको सफलता मिल जाएगी। वाहन इत्यादि की सुविधा प्राप्त होने की संभावना बेहतर रहेगी और वाहन इत्यादि में निवेश करना चाहते हैं तो आज का दिन आपके लिए लाभप्रद रहेगा। आर्थिक दृष्टि से भी यह समय आपके लिए उन्नतिदायक सिद्ध होगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आपके खर्च में बढ़ोतरी होने के आसार ज़्यादा रहेंगे। लंबी यात्राओं के योग भी आपके लिए समय बन सकते हैं। हालांकि यात्रा के दौरान आपको कुछ परेशानियों का सामना भी करना पड़ सकता है, इसलिए सावधानी को बरतना अति आवश्यक रहेगा। जो लोग नौकरीशुदा है उन्हें अपने लक्ष्यों को हासिल करने में थोड़ा ज़्यादा ही संघर्ष करना पड़ सकता है। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो जो अविवाहित जातक रिश्तों की बात को आगे बढ़ाना चाहते हैं वे इसके लिए प्रयत्न कर सकते हैं। सफलता मिलने के प्रबल आसार रहेंगे। हालांकि जिन विवाहित जातकों के रिश्तों में अनबन चल रही है वे संयम से काम ले, अन्यथा मामले और भी गड़बड़ा सकते हैं। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज का दिन आपके लिए सामान्य फलदायी रहेगा, लेकिन कठिन परिश्रम से कार्यों में आपको सफलता मिलेगी। अनावश्यक खर्च की अधिकता रहेगी, लेकिन आय में वृद्धि होने से आर्थिक स्थिति भी आपकी मजबूत हो जाएगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज खान पान पर संयम बरतने से शारीरिक स्वास्थ्य आपका बेहतर बना रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है, शुभ रंग आपका नारंगी रंग है। नारंगी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का आटे का दीपक जलावें और भगवान शिव जी को कच्चे दूध से अभिषेक करावें। पुनः शुद्ध जल व गंगा जल से अभिषेक करावें। वस्त्र अर्पण करें, यज्ञोपवीत अर्पण करें। 21 की मात्रा में बिल्व पत्र सफेद चंदन लगा करके चढ़ावें। ऋतुफल, मिठाई और पंचमेवा का भोग अर्पण करें। एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें और बैठ करके शिव चालीसा का श्रद्धा पूर्वक पाठ करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। भाग्य उन्नति के अवसर प्राप्त होने के साथ साथ धन धान्य में वृद्धि होने की संभावना बेहतर रहेगी। किसी तरह के वाहन इत्यादि प्राप्त होने की भी संभावना रह सकेगी। साहस और उत्साह के साथ किसी भी कार्य को आप संपन्न कर पाएंगे, जिससे घर परिवार के साथ माता पिता भी गौरवान्वित महसूस कर सकेंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। प्रतिद्वंदियों से सावधान आपको रहने की आवश्यकता रहेगी। शत्रु पक्ष आपकी कमजोरी का लाभ उठाने की कोशिश कर सकते हैं। कार्यस्थल पर सावधानी पूर्वक अपने कार्यों को अंजाम दें। व्यवसायी वर्ग जो लोग हैं अपने अधीनस्थ कर्मचारियों पर नजर रख करके संभावित परेशानी से बच पाएंगे।
आज लाइफ की यदि हम बात करें, जो लोग अविवाहित हैं, विवाह के बंधन में बंधने का इंतजार कर रहे हैं, उनके लिए रिश्तों की बातें सिरे चढ़ सकती हैं। विवाह प्रस्ताव आपको मिल सकते हैं, साथ ही आपको भी प्रयत्न करना चाहिए। और विवाहित जातकों के लिए जीवन साथी का भाग्योदय होने के भी प्रबल आसार रहेंगे। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज का दिन आपके लिए मिला जुला परिणाम देने वाला होगा। व्यापार धंधा वैसे अच्छे से चलेगा, धन लाभ की स्थिति बेहतर रहेगी, लेकिन परिवार का माहौल अच्छा रहेगा। परिवार के साथ आनंदपूर्वक समय आप व्यतीत कर पाएंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज शारीरिक स्वास्थ्य पहले से काफ़ी बेहतर रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक दो है, शुभ रंग आपका जामुनी रंग है। जामुनी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके शिव जी को कच्चे दूध में थोड़ी सी केसर और चंदन मिला करके अभिषेक करावें। पुनः पंचामृत से स्नान करावें, शुद्ध जल व गंगा जल से स्नान करावें। शिव जी को वस्त्र अर्पण करें और अच्छे से उनका श्रृंगार करें। ग्यारह की मात्रा में बिल्व पत्र अर्पण करें, ऋतुफल, मिठाई और हलवे का भोग अर्पण करें और एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें और बैठ करके शिव चालीसा का श्रद्धापूर्वक पाठ करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।